स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Electrician theory में आज ITI एग्जामिनेशन क्वेश्चंस की सीरीज में पार्ट नंबर 20 हम लोग करेंगे। सेकेंड ईयर के NIMI Questions हैं। अगर आपने इसके पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट पे पहले नंबर पे आपको मिल जाएगा पूरा प्लेलिस्ट इसका, उसे आप जाके जरूर देखिएगा। बाकी सब्जेक्ट की भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से भी आप जाके स्टडी कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिएगा एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लाइक जरूर कीजिए, अगर शेयर नहीं करते तो कम से कम वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, आपके लाइक से वीडियो आगे प्रमोट हो सकती है। एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे हम लोग। इसके पहले हम लोग 175 क्वेश्चन तक कर चुके हैं आपके जो सेकंड, सॉरी फोर्थ सेम वाला पीडीएफ है उससे। तो जस्ट एक पार्ट हम लोग दूर हैं, लगभग लगभग हम लोग पूरा कंप्लीट कर लेंगे electrician theory second year. And अगर आप ये सारे 20-21 पार्ट जितने रहेंगे इनको देख लेते हैं तो आपको सीबीटी एग्जामिनेशन में 100% नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 176 से। एंड प्लीज़ यहाँ पे लास्ट में एक क्वेश्चन हमने आपके लिए रखा है, बोनस क्वेश्चन, जिस जो कि हमने प्रीवियस पार्ट से लिया, उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करना है। प्लीज़ उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा एंड वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 176 है, which is a non conventional energy source. इसमें से गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत कौन सा है? लिग्नाइट, सनरेज, स्टोर्ड वाटर या पल्वराइज्ड कोल यानी चूर्णित कोयला। तो यहाँ पे पूछ रहा है नॉन कन्वेंशनल, तो नॉन कन्वेंशनल यानी गैर परंपरागत इसमें से कौन सा है? सूर्य की किरणें कभी नहीं खत्म होने वाली, आज यूज़ किया आपने, कल फिर यूज़ करिए, परसों फिर यूज़ करिए, ठीक। लेकिन बाकी लिग्नाइट हो गया, पल्वराइज्ड कोल हो गया, स्टोर्ड वाटर हो गया, ये एक ना एक दिन खत्म हो जाएंगे, ये आते हैं कन्वेंशनल के अंतर्गत, ठीक है। तो सूरज की किरणें आपकी क्या हो जाती हैं? गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत हो जाता है आपका। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, what the main disadvantage of non conventional power generation. एक गैर पारंपरिक बिजली उत्पादन का मुख्य नुकसान क्या है? तो देखिए, जैसे सनलाइट है या हवा, जो विंड एनर्जी होती है, ये सब क्या है आपके गैर परंपरागत हैं, ठीक है। तो इनका सबसे बड़ा नुकसान यही होता है कि इनमें एफिशिएंसी कम होती है। जैसे कभी सनलाइट हफ्ते भर आई ही नहीं तो फिर क्या होगा, आपका पावर जनरेशन रुक गया। हवा नहीं चल रही तेज़, हमेशा तेज़ नहीं चल रही, पावर जनरेशन आपका लो हो गया, ठीक। तो इनकी एफिशिएंसी कम होती है, ठीक है। क्या होती है? पुअर एफिशिएंसी होती है इनकी, इसलिए ये क्या है, इनका एक ये मेन डिसएडवांटेज है। बाकी डिसएडवांटेज और भी हैं, लेकिन ये एक मेन डिसएडवांटेज है कि इनकी एफिशिएंसी क्या होती है, बहुत पुअर होती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे 178 है, which power generation requires heavy water treatment plant. कौन से शक्ति उत्पादन में भारी जल के शुद्धि जो संयंत्र है उनकी आवश्यकता होती है? तो देखिए, जो भी पावर प्लांट होते हैं वहाँ पे जनरली एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट भी लगाने होते हैं, क्योंकि पानी का यूज होता है उन सब में, ठीक है। एंड पानी को ऐसे डायरेक्ट हम नहीं रिलीज़ कर सकते हैं, क्योंकि फिर वो बाकी धरती को सबको दूषित करेगा जाके, ठीक। लेकिन ऐसा कौन सा पावर जनरेशन जिसमें ज़्यादा हैवी ज़रूरत पड़ती है, तो वो है हमारा न्यूक्लियर पावर जनरेशन, यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा हैवी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की ज़रूरत पड़ती है, पड़ती इन सब में भी है, ठीक है, लेकिन इसमें हैवी, क्योंकि यहाँ रिक्वायर्ड हैवी आ गया, तो इस वजह से परमाणु शक्ति संयंत्र जो है nuclear power generation right answer होगा आपका। अगला क्वेश्चन है which device sense, ये फिगर हमने लगा दिया है, आपको एग्जाम में नहीं मिलेगा, ठीक है। Which device senses the wind speed in a wind power generation, पवन ऊर्जा उत्पादन में कौन सी डिवाइस जो है हवा की गति को महसूस करती है। तो ये आपका क्या है, एक विंड पावर जनरेशन का हमने एक यहाँ पे जस्ट एक डायग्राम लगाया। इसमें आप देखेंगे क्या है आपका विंड मिल है जिसमें हवा आ रही है एंड यहाँ पे गियर बॉक्स लगे हुए हैं, ठीक। यहीं से हवा को जो कौन सेंस कर रहा है, यहाँ पे टरबाइन कंट्रोलर लगे होते हैं, ठीक है। उससे फिर एक्साइटर एंड चॉपर हमारे कनेक्ट होते हैं जो आपको जनरेटर एंड यहाँ पे फिर आपको are U L C you इन सबको आप क्या करते हैं, फीडबैक देते हैं। टरबाइन कंट्रोलर क्या करेगा, वही हवा की गति को महसूस करेगा। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया आपका, option number B, turbine controller. अगला क्वेश्चन है यहाँ पे 180 number, which turbine is used for high heads in hydro electric power plant. जहाँ पे हाई हेड होगा, ठीक है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट का मतलब क्या होता है, जहाँ हमें फ्लूइड का हेड जो है वो ज़्यादा मिलेगा तो वहाँ हम कैसी टरबाइन यूज़ करेंगे, Kaplan turbine, impulse turbine, Francis turbine या रिएक्शन टरबाइन। तो ऐसी जगहों पे हम लोग जो है इम्पल्स टरबाइन का यूज़ करते हैं। कुछ इस तरह का आप फिगर देख सकते हैं, ये क्या है आपका इम्पल्स टरबाइन का एक फिगर है। ये आपका पेन स्टॉक जो वहाँ से रिजर्वायर से ऑयल को ले आ रहा, सॉरी फ्लूइड को ले आ रहा है, ठीक। एंड यहाँ पे क्या करेगा, इस टरबाइन को ऑपरेट करेगा, ठीक है। ये आपका होता है टेलीस्टॉक, जहाँ फिर आप ऑपरेट होने के बाद वो फ्लूइड आपका इकट्ठा हो जाता है। अगला क्वेश्चन है what the function of penstock. देखिए आ ही गया, इन हाइड्रो पावर स्टेशन, जो पन बिजली पावर स्टेशन होते हैं उसमें पेन स्टॉक का काम क्या है। पेन स्टॉक क्या करता है, पेन स्टॉक वाटर को टरबाइन तक ले आता है। कहाँ से ले आता है, रिजर्वायर से ले आता है, ठीक है। इस तरह का पेन स्टॉक अभी पीछे में हमने बात की थी ना, ये आपका टरबाइन है, यहाँ से पेन स्टॉक जैसे गेट ओपन किया गया, यहाँ से पेन स्टॉक के थ्रू पानी आया, ठीक, फ्लूइड आया, टरबाइन को ऑपरेट किया, टेलीस्टॉक में गया एंड यहाँ जनरेटर के थ्रू आपको ऊर्जा बन रही है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, ठीक है। तो ये हो गया आपका right answer, carries water to turbine. अगला क्वेश्चन है which is the purpose of boiler in a steam power generation. एक स्टीम पावर जनरेशन में बॉयलर का उद्देश्य क्या होता है, बॉयलर मतलब होता है बॉयल करना। तो बॉयलर बेसिकली होता है जो क्या करता है, यहाँ पे पानी को भाप में कन्वर्ट करता है, कन्वर्ट्स वाटर इनटू स्टीम। बहुत ही आसान सा चीज़ है। दो तरह के बॉयलर होते हैं बेसिकली, एक वाटर ट्यूब होता है, एक फायर ट्यूब होता है। देखिए वाटर ट्यूब क्या होता है, वाटर ट्यूब में जो वाटर है, ठीक है, वो आपका ट्यूब्स में फ्लो हो रहा है एंड जो हीट है उसके थ्रू हीटेड हो रहा है, वो गर्म हो रहा है। फायर ट्यूब में क्या होता है आपका कि पानी कहीं और है, जो फायर है वो ट्यूब्स के थ्रू है एंड वो पानी को हीट करके स्टीम में कन्वर्ट कर रही है, ठीक है। तो ये दो तरह के बेसिकली बॉयलर होते हैं, फिर इनके अलग अलग टाइप होते हैं, लंकाशायर बॉयलर होता है, स्टर्लिंग बॉयलर होता है, बहुत टाइप के बॉयलर्स होते हैं, उस डिटेल में हम लोग यहाँ पे नहीं जाएंगे, ठीक है। तो बॉयलर का काम क्या है, कन्वर्ट्स वाटर इनटू स्टीम, पानी को भाप में परिवर्तित करना एंड फिर इस स्टीम से स्टीम टर्बाइंस जो हैं वो ऑपरेट की जाती हैं। अगला क्वेश्चन है which type of power plant is more efficient. किस तरह का पावर प्लांट जो है ज़्यादा इफिशियंट है, किस तरह का जो पावर जनरेशन प्लांट है वो सबसे अधिक इफिशियंट यानी कुशल है। Diesel plant, steam power, hydro electric या न्यूक्लियर पावर। तो जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट हैं इनकी इफिशियंसी सबसे ज़्यादा होती है। अगला क्वेश्चन है which material use as control rod in a nuclear reactor. जो परमाणु रिएक्टर होते हैं उसमें नियंत्रण रॉड के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। देखिए परमाणु रिएक्टर में जो हम लोगों ने चेन रिएक्शन पढ़ी है, हम सब ने पढ़ा ना उसमें कि ये चेन रिएक्शन जो होता है अनकंट्रोल्ड होता है। अगर उसी चीज़ को देखिए, एनर्जी सब में होती है, अगर हम एनर्जी को कहीं भी कंट्रोल ना करें तो वो एनर्जी वेस्ट होती है। जैसे ह्यूमंस होते हैं, हम आदमी होते हैं ना, हम में भी बहुत तरह की एनर्जी है, उसे हम पॉजिटिव वे में यूज़ कर सकते हैं, नेगेटिव वे में यूज़ कर सकते हैं। नेगेटिव में यूज़ करेंगे अनकंट्रोल्ड हो जाएंगे, कोई कंट्रोल नहीं होगा, ना किसी का सुनेंगे ना कुछ करेंगे, तो आप क्या होंगे, डिस्ट्रक्शन की तरफ जाएंगे, आप खुद को बर्बाद कर लेंगे। लेकिन उसी जगह अगर आप सबका फीडबैक लेते रहेंगे, बड़ों का, टीचर्स का, मम्मी पापा सबका, तो आप अगर कंट्रोल्ड वे में जाएंगे, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जो पावर जनरेशन आपका जो भी आप कर रहे हैं उससे आप यूज़फुल कोई चीज़ कर सकते हैं, ठीक। तो उसी तरह परमाणु रिएक्टर में जो आपका न्यूक्लियर फिशन रिएक्शन होता है, परमाणु विखंडन होता है, वो एक अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन होने लगता है, तो क्या होता है, अगर उसे कंट्रोल कर लें हम तो उसी का हम यूज़ कर सकते हैं पावर जनरेशन में एंड सही चीज़ों में। उसी को ना कंट्रोल करें डिस्ट्रक्टिव चीज़ों में भी हम यूज़ कर सकते हैं उसका। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं कैडमियम की रॉड्स, जिन्हें हम बोलते हैं कंट्रोल रॉड, जो इस रिएक्शन को कंट्रोल करती हैं, जिससे हम ये कर सकते हैं कि हमें कितनी पावर जनरेट करनी, कैसे कैसे रिएक्शन करना है, क्या करना, उसके अकॉर्डिंग आपका जो परमाणु रिएक्टर है उसमें काम चलता रहता है। फिर आगे कई तरह के परमाणु रिएक्टर होते हैं, पंद्रह सोलह टाइप के होते हैं एंड अलग अलग परमाणु रिएक्टर अलग अलग चीज़ों के लिए प्रयोग भी किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which is the non conventional power generation. एक नॉन कन्वेंशनल गैर पारंपरिक बिजली उत्पादन इसमें से कौन सा है? डीजल पावर जनरेशन है, न्यूक्लियर पावर जनरेशन है, विंड मिल पावर जनरेशन है या हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन है। तो देखिए नॉन कन्वेंशनल कौन सा है, विंड मिल। राइट आंसर क्या हो गया आपका, जो पवन चक्की बिजली उत्पादन है वो आपका एक नॉन कन्वेंशनल पावर जनरेशन है। बाकी सारे क्या हैं, खत्म। डीजल भी खत्म होगा, न्यूक्लियर पावर भी खत्म होगी एंड हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो हैं वो भी यहाँ पे आपकी मतलब ना, गैर पारंपरिक में नहीं आएंगी।
ठीक, पवन चक्की आप सबने देखी होगी, इस तरह से बनी होती हैं बड़ी बड़ी, एंड जहाँ पे हवा का दबाव जो आता है, हवा का बहाव आता है, उससे फैंस घूमते हैं, फिर इनसे कनेक्ट होता है आपका गियर बॉक्स के थ्रू। बाकी सारा सिस्टम पीछे हमने आपको दिखाया ही था। अगला क्वेश्चन है 186 नंबर इसमें, which is the residue of biomass. Biomass जैव द्रव्यमान का अवशेष यहाँ पे कौन सा है? स्लरी यानी घोल, बायोफ्यूल, मैन्योर खाद, बायोगैस। तो यहाँ पे जो रेजिड्यू है वो है आपका स्लरी। कुछ इस तरह का आपका बायो जो प्रोडक्ट है बायोगैस का, इस तरह का प्लांट होता है जिसमें डाइजेस्टर होता है, गैस टैंक होता है एंड ये आपका स्लरी टैंक रहता है। यहाँ पे आपका मैन्योर या खाद फर्टिलाइजर्स होती है एंड इसका मेन जो आ, घटक है अगर कहें क्या होता है बायोगैस, बायोमास या बायोगैस का, तो वो होता है आपका मीथेन। कौन सी गैस होती है? मीथेन। ठीक है, यही एक ईंधन गैस यहाँ से जनरेट होती है। अगला क्वेश्चन आ ही गया कि मेन कॉन्स्टिट्यूएंट बायोगैस का क्या है, तो मुख्य घटक बायोगैस का कौन सा यहाँ पे? मीथेन, सी एच फोर जिसे हम कहते हैं मीथेन, यहाँ पे उसका मुख्य घटक है। अगला क्वेश्चन है 188 number, how electricity produced in solar panel. एक सोलर पैनल में बिजली का उत्पादन कैसे होता है? वाइल सनलाइट स्ट्राइक्स ग्लास, यानी जब धूप कांच पे टकराती है तभी बनती है, नहीं। While sunlight strike nickel plate, जब जो सूरज की रोशनी वो निकिल प्लेट को टकराती है, बिल्कुल नहीं। वाइल सनलाइट स्ट्राइक्स मैग्नीज, जब सूरज की रोशनी मैग्नीज पे टकराएगी, नहीं। While sunlight strikes on photovoltaic cell, जो फोटोवोल्टाइक सेल है उस पर जब सनलाइट स्ट्राइक करती है तभी आपका यहाँ पे बिजली का उत्पादन होता है। जो सोलर पैनल होते हैं ना वो कई लेयर के बने होते हैं। जैसे आप देखिए ऊपर एल्यूमिनियम फ्रेम है, देन टेम्पर्ड ग्लास है, देन आपका यहाँ पे इनकैप्सुलेंट ई वी ए जिसे बोलते हैं वो है, फिर आपकी सोलर सेल आती है, फोटोवोल्टाइक सेल जिसे कहते हैं। तो यहाँ पे जब ये टकराती है तब आपका यहाँ पे पावर जनरेशन होता है। ठीक है, नीचे आप देखेंगे बैक सीट एंड आपका फिर से इनकैप्सुलेंट होता है ई वी ए, नीचे से दो लेयर, ऊपर से तीन लेयर, फिर होती है सोलर सेल। यहाँ पे जब सनलाइट टकराती है तब आपका यहाँ पे पावर जनरेशन होता है। अगला क्वेश्चन है what the function of air pre heater in a steam power station. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक स्टीम पावर स्टेशन में एयर प्री हीटर का काम क्या होता है? तो एयर प्री हीटर का काम क्या होता है? एयर जैसा नाम ही है ना, एयर प्री हीटर, मतलब हवा को क्या करेगा? प्री हीट करेगा। किस हवा को? तो वो हवा होती है आपकी एक्सट्रैक्ट। हीट क्या करता है? फ्लू, फ्लू गैसेस जो होती हैं उनसे हीट को एक्सट्रैक्ट कर लेता है, ले लेता है। फ्लू गैसेस होती हैं जो अपना काम सारा करके हीट करके फिर वापस एटमॉस्फेयर में जा रही हैं, तो उसमें बहुत सारी हीट बची होती है, उसे ये एयर प्री हीटर ले लेता है एंड क्या करता है, जो इनपुट एयर है, जो दोबारा हम इनपुट एयर दे रहे हैं ना हवा, उसको थोड़ा गर्म कर देता है, जिससे आपके इफिशियंसी जो होती है ना वो बढ़ जाती है। यहाँ पे अगर पूरा इसका डायग्राम देखें तो ये आपका होता है स्टीम पावर प्लांट, ठीक है। तो स्टीम पावर प्लांट में क्या है, ये जैसे आपका बॉयलर है, ठीक। अब बॉयलर से क्या हुआ, जो फ्लू गैसेस निकलती हैं, ठीक, फ्लू गैसेस आपकी निकली, यहाँ पे गई सुपर हीटर में, ठीक है, इसे सुपर हीट किया स्टीम को, देन इकोनोमाइज़र यहाँ पे आपका लगा होता है, ये अलग सर्किट, फिर आपका ये फ्लू गैसेस इकोनोमाइज़र में हीट करती हुई पानी को कहाँ चली गई यहाँ पे, ठीक, फीड वाटर को यहाँ पे अपनी हीट दिया इसने। इसके बाद ये फ्लू गैसेस यहाँ आ गई एयर प्री हीटर में। एयर प्री हीटर से ये हीट क्या होता है, जो एयर यहाँ पे आ रही वापस हम बॉयलर में भेज रहे हैं, उसे क्या करते हैं, फिर से गर्म कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक, एंड वापस जो है ये चिमनी में चली जाती है, जो बची हुई थोड़ी बहुत हीट रहती है यहाँ पे। तो ये एयर प्री हीटर इंस्टॉल करने से क्या हुआ, जो फ्लू गैसेस इकोनोमाइज़र से निकली थी उसकी हीट को हमने, जो हीट हम यहाँ बॉयलर में दोबारा फीड कर रहे थे उसको हमने गर्म करने में यूज़ कर लिया। इससे इसकी इफिशियंसी क्या होती है, बढ़ जाती, क्योंकि हमने जो एयर अंदर दिया वही थोड़ी गर्म कर दी पहले से हमने, ठीक है। तो यही यहाँ पे एयर प्री हीटर का काम होता है कि जो फ्लू गैसेज हैं उनको एक्सट्रैक्ट करके इनपुट एयर को गर्म कर दे ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what the main disadvantage of nuclear plant. Nuclear plant जो है उनका मेन डिसएडवांटेज क्या है। देखिए डिसएडवांटेज हर चीज़ का फ़ायदा और नुकसान दोनों होता है, ठीक है। वो चाहे आपके नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स हो, चाहे कन्वेंशनल हो, चाहे आपका पनबिजली हो, चाहे आपका फोटोवोल्टाइक सेल हो, सभी के अगर फ़ायदे हैं तो नुकसान भी हैं। तो उसी तरह से परमाणु संयंत्र का एक मुख्य नुकसान होता है कि उनके वेस्ट का डिस्पोजल। हम सभी को पता है कि जो वेस्ट होता है यहाँ पे न्यूक्लियर, वो बहुत ख़तरनाक होता है। उसे अगर ऐसे पानी में छोड़ दिया जाए तो पानी पूरा जहरीला हो जाएगा, लोगों को नुकसान करेगा, जीव जंतुओं को, पौधों को, सबको। ऐसे ज़मीन पे नहीं डिस्पोज कर सकते, वहाँ भी वो रेडियो एक्टिव मतलब जो हैं रेज फैलेंगे, उससे भी नुकसान होगा। तो इसमें जो कचरे का निपटान है ना, वो सबसे ज़्यादा इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है, बाकी चीज़ें उसकी ठीक हैं। अगला क्वेश्चन है, what the function of economiser in steam power plant. एक स्टीम पावर प्लांट में जो इकोनोमाइज़र है उसका काम क्या है। देखिए पीछे हम लोगों ने बात की थी, इकोनोमाइज़र क्या करता है, जो फ्लू गैसेस हैं, ठीक है, क्या है, जो फ्लू गैसेस हैं उन्हें क्या करता है, ठीक, पहले यहाँ बात ही कर लेते हैं। इकोनोमाइज़र क्या कर रहा है, जो सुपर हीटेड हुई स्टीम, ठीक है, यहाँ पे जो फीड वाटर आ रहा है उन्हें क्या कर रहा है, प्री हीट कर रहा है, उस फ्लू गैसेस से हीट कर रहा है एंड उसे फिर बॉयलर में वापस भेज रहा है, जो कि फिर से स्टीम बनेगी जाके। तो काम क्या हुआ इसका, heats the feed water by the flue gases. जो फ्लू गैसेस निकल रही थी सुपर हीटर से स्टीम को सुपर हीट करने के बाद उसको इकोनोमाइज़र ने लिया एंड जो फीड पंप से पानी आ रहा था उसे थोड़ा और गर्म कर दिया। जैसे आपको पानी उबालना हो, ठीक है, आप अगर पहले से थोड़ा उबला मतलब गर्म पानी लें तो वो जल्दी उबलेगा बजाय कि एक ठंडे पानी से, ठीक है। तो पहले से पानी को थोड़ा सा हीट कर देते हैं, वो बॉयलर में पहुंचता है तो हमें और जल्दी स्टीम बनती है। इस वजह से क्या होता है, आपकी इफिशियंसी स्टीम पावर प्लांट की इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what is the disadvantage of non conventional power generation. एक नॉन कन्वेंशनल पावर जनरेशन का डिसएडवांटेज क्या है? मोर रिलायबल यानी ज़्यादा भरोसेमंद होते हैं, तो ऐसा तो नहीं है। मोर इफिशियंट ज़्यादा दक्ष होते हैं, बिल्कुल नहीं। Low initial cost, low initial cost बिल्कुल नहीं है। वो, आ, जो आप, आ, टरबाइन वगैरह, एयर टरबाइन सॉरी क्या बोलते हैं उसको, विंड टरबाइन, ठीक है, लगाते हैं, उन सब की कॉस्ट बहुत आती है इनिशियल कॉस्ट, ठीक है। इवन वो जो सोलर सेल होते हैं इनकी भी कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है इनिशियल कॉस्ट। तो ये सारे इसके क्या हैं, एडवांटेज नहीं है, ये डिसएडवांटेज है, ठीक। बहुत रिलायबल भी नहीं होता है, वो बहुत इफिशियंट भी नहीं होता है, इनिशियल कॉस्ट भी लो नहीं होती है। हाँ, एक चीज़ होता है जो यहाँ पे एडवांटेज है, लो पॉल्यूशन, इनका पॉल्यूशन नहीं होता है, ठीक है। चाहे विंड मिल हो चाहे सोलर सेल हो, इन सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसका एक एडवांटेज है। अगला क्वेश्चन है 193 यहाँ पे, what the function of charge controller in battery based micro hydel power generation. एक बैटरी बेस्ड माइक्रो हाइडल जो पावर जनरेशन होता है उसमें चार्ज कंट्रोलर का काम क्या है? तो चार्ज कंट्रोलर का काम ये होता है कि बैटरी को अगर ओवर चार्ज होती कोई बैटरी तो बैटरी जल्दी ख़राब होती है, तो चार्ज कंट्रोलर का काम है बैटरी को ओवर चार्जिंग से रोकना, सुरक्षित रखना, प्रिवेंट करना, ठीक है। राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है 194 number, what the purpose of barrage in tidal power station. एक ज्वारीय शक्ति स्टेशन में जो बैराज बने होते हैं उनका उद्देश्य क्या है? बैराज या डैम जो आप कह लीजिए उसको, तो उनका उद्देश्य क्या होता है? बैराज का उद्देश्य क्या होता है? वो कंट्रोल करते हैं टाइडल वेव को? बिल्कुल नहीं। Release water towards the sea, समुद्र की ओर पानी छोड़ देंगे? नहीं। Tap the water at the entrance of gulf, ठीक है, जो खाड़ी उसके प्रवेश द्वार पे पानी को नियंत्रित करेंगे। या डी है converts potential energy into kinetic energy, ये तो करेगा नहीं बैराज। तो यहाँ पे राइट आंसर है आपका tap the water at the entrance of the gulf. आपको एक फिगर दिखाते हैं यहाँ पे, ये है आपका बैराज, ये क्या है आपका बैराज वाल है, ठीक है। एंड ये आपका टाइडल वाटर फ्लो है यहाँ पे, ये है टुवर्ड्स सी। तो ये क्या कर रहा है, यहाँ से, यहाँ से क्या कर रहा है, प्रवेश द्वार पे जो है पानी को क्या कर रहा है, ये बैराज क्या कर रहा है यहाँ पे इसे नियंत्रित कर रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका right answer option number C. अगला क्वेश्चन 195 नंबर, यहाँ पे 195 क्वेश्चन देखेंगे आप, तो which component in steam power plant is use to heat the feed water from the flue gases. देखिए उसी क्वेश्चन को फिर से घुमा के पूछा कि यहाँ पे कौन सा कंपोनेंट है जो स्टीम पावर प्लांट में हीट को यूज करता है, फ्लू गैसेस की हीट को, किसको हीट करने के लिए, फीड वाटर को। तो कौन था वो, इकोनोमाइजर था। कौन था, इकोनोमाइजर। बॉयलर से हीट जो निकली वो सुपर हीटेड स्टीम यहाँ गई, सुपर हीटेड स्टीम यहाँ पे सुपर हीट जो हुई ये निकली इकोनोमाइजर में गई, इकोनोमाइजर से एयर प्री हीटर में गई, इकोनोमाइजर में यहाँ पे फीड वाटर आ रहा है जिसको इसने हीट किया एंड फिर से ये बॉयलर में चला गया। एंड एयर प्री हीटर क्या कर रहा है, हीट जो आ रही है, जो हवा आ रही है उसको हीट किया एंड फिर से वो बॉयलर में भेज दिया, ठीक है। ये यहाँ पे इसका काम है।
अगला क्वेश्चन है 196 number, what is the advantage of pressurised water reactor. अभी आ, बात हो रही थी ना न्यूक्लियर रिएक्टर की, तो यहाँ पे जो पी डब्ल्यू आर है, प्रेशराइज वाटर रिएक्टर है, उसका फ़ायदा क्या है? नो हीट लॉस, यानी उसमें कोई हीट लॉस नहीं होता है। High thermal efficiency, it has high power density, यानी इसमें उच्च शक्ति का घनत्व है, या metal surface temperature is lower, धातु की सतह का तापमान कम है। तो ये ये सब तो बेकार है इसमें। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, इसकी जो पावर डेंसिटी है ना, जो शक्ति घनत्व है, वो बहुत ज़्यादा रहता है। ठीक है, ये आपका यहाँ पे प्रेशराइज वाटर रिएक्टर है, इसका एक ऑपरेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कैसे आपकी बिजली यहाँ पे बन रही है। ये क्या है आपका कंडेंसर है, ठीक, क्या है कंडेंसर है, यहाँ पे आया, ये आपका क्या है रिएक्टर वेसल है, जो यहाँ पे रिएक्टर के थ्रू आपका क्या हो रहा है, ये प्रेशराइजर लगा हुआ है। ये आपका एक स्टीम जनरेटर, यहाँ से स्टीम जनरेट हुई, स्टीम जनरेट होने के बाद यहाँ पे क्या हुआ, उसने टरबाइन को रोटेट किया, स्टीम टरबाइन को, वापस से पानी यहाँ पे आ गया आपका, फिर से ठंडा होगा, फिर जाएगा यहाँ पे, ठीक है। एंड यहाँ आपका ये क्या है, जनरेटर है, जिससे फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है एंड फिर ये शहरों को सप्लाई हो रही है। ठीक, तो ये है आपका, क्या बोलते हैं इसे हम लोग, ये आपका प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर। क्या है, प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर। अगला क्वेश्चन है 197 number, which power generation plant is having more reliability in operation. किस बिजली उत्पादन संयंत्र का जो संचालन है वो ज़्यादा अधिक विश्वसनीय है, ज़्यादा रिलायबल है, जिस पे हम ज़्यादा रिलाय कर सकते हैं, हाँ ये सबसे अच्छा है। Hydro power plant, diesel power plant, nuclear power plant या थर्मल पावर प्लांट। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट। ठीक है, ये सबसे ज़्यादा रिलायबल यहाँ पे ऑपरेशन इसका रहता है। अगला क्वेश्चन है 198 number, which is the disadvantage of non conventional power generation over conventional power generation. तो नॉन कन्वेंशनल का डिसएडवांटेज पूछ रहा है यहाँ पे, ठीक है, नुकसान क्या है। इंक्रीज पॉल्यूशन, तो पॉल्यूशन तो नहीं बढ़ाता नॉन कन्वेंशनल। सिक्योरिटी रिस्क ज़्यादा है, बिल्कुल नहीं, ये भी नहीं है। रिक्वायर मोर मेंटेनेंस नहीं। Can not be use for base load demand. तो ये सबसे राइट आंसर यहाँ पे कि अगर बेस लोड डिमांड जो आपने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा होगा, इसे हम जो कन्वेंशनल पावर जनरेशन उसमें हम सेट कर सकते हैं, बेस लोड डिमांड क्या है, कितना हमें जनरेट करना है। बट यहाँ नॉन कन्वेंशनल में आप ये चीज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपके कंट्रोल में कई सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं रहेंगी। ठीक है, तो राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है what the major disadvantage of wind power generation. पवन शक्ति उत्पादन का एक प्रमुख नुकसान क्या है? पॉल्यूशन इफेक्ट is more, यानी पॉल्यूशन का असर ज़्यादा रहता है उस पर। रिक्वायर्स हाई टेक्नोलॉजी, ज़्यादा तकनीक की आवश्यकता है। प्लांट इंस्टॉलेशन मोर कॉम्प्लिकेटेड, यानी संयंत्र की स्थापना ज़्यादा जटिल है। या wind power is not constant and steady, पवन ऊर्जा जो है नियत और स्थिर नहीं है। तो यही इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कि जो पवन ऊर्जा है, विंड की एनर्जी है, पावर है, वो कांस्टेंट नहीं होता है हमेशा फ्लो, तो हमेशा आप कांस्टेंट पावर जनरेट नहीं कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है what the function of turbine used in tidal power generation. तो टरबाइन क्या करता है? टरबाइन क्या करता है कि वाटर की जो एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी, उसे किस में कन्वर्ट करता है? काइनेटिक एनर्जी में। Converts potential energy into kinetic energy. Turbine इस तरह से है, ठीक है, यहाँ पे ब्लेड्स ऐसे बनी हुई हैं या पंख बने हुए हैं, ठीक। वाटर आपका जो टाइडल एनर्जी में क्या है यहाँ पे है, उसे जैसे इस पर छोड़ा गया, जो पोटेंशियल एनर्जी से इसको घुमा के उसने क्या किया, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट किया, जिससे फिर हमने जनरेटर चलाया एंड हमने पावर जनरेट कर ली यहाँ पे, ठीक है। तो ये थे आपके 200 क्वेश्चन। अब आती है आपकी बारी बोनस क्वेश्चन की। बोनस क्वेश्चन है आपका, which is the application of automatic stepped voltage stabiliser. एक स्वचालित स्टेप्ड वोल्टेज स्टेबलाइजर का अनुप्रयोग क्या है? गीज़र में, ग्राइंडर में, टीवी रिसीवर में या एयर कंडीशनर में? जो भी राइट आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा एंड साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले पार्ट में जिसमें आपका कंप्लीट भी हो जाएगा एंड जल्दी ही बाकी आपके जो सब्जेक्ट्स हैं उनके भी यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे। Thank you very much, ध्यान रखिएगा अपना।